Hello everyone, once again, so welcome back to the Netset Corner YouTube channel. I hope you all are doing well. दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, हम लोग डिस्कस करेंगे Models Theories से, जिसे हम लोग ऑलरेडी पार्ट नंबर फोर तक यानी चार पार्ट हम लोग डिस्कस कर चुके हैं डिफरेंट सेक्शन से। तो यहाँ पर देख सकते हैं Part 1 हम लोग डिस्कस किए थे जियोमॉर्फोलॉजी से, then climatology और ओशनोग्राफी सेकंड पार्ट में था, then third में एग्रीकल्चरल, इकोनॉमिक और रीजनल प्लानिंग वगैरह यहाँ पर हम लोग पढ़े थे। और इस पार्ट में हम लोग देखेंगे दोस्तों सेटलमेंट एंड अर्बन मॉर्फोलॉजी। इस सेक्शन से जितने भी इम्पोर्टेंट Models है, Theories है वो देखेंगे, जैसे कि सेंट्रल पैलेस थ्योरी, अगस्त लॉक्स की थ्योरी, अर्बन मॉर्फोलॉजी की जैसे बर्गस, होमरहाइट, उलमैन का, ठीक है, थ्योरी हम लोग यहाँ पर देखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों इसका PDF का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को दोस्तों। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को लेके आया NETSET CORNER डॉट कॉम की ये जो है वेबसाइट में, हम लोगों का जो वेबसाइट है ऑफिशियल वेबसाइट, इसमें लेके आया आप लोगों को। दोस्तों कल जो मॉक टेस्ट दिया था ये प्रैक्टिस सेट वाला, यहाँ पर 120 क्वेश्चंस दिया था। तो दोस्तों इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, अगर आपने अटेम्प्ट नहीं किए हैं तो ज़रूर अटेम्प्ट कीजिए, मिस मत कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये है आपका मॉक टेस्ट है। तो दोस्तों कल जो वीडियो अपलोड किया था मॉक टेस्ट वाला, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक, लिंक मिल जाएगा आपको अगर नहीं देखे हैं तो। उसमें दोस्तों ये लिंक दिया था मॉक टेस्ट खेलने के लिए, मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने के लिए। तो एक सब्सक्राइबर, उनका नाम है ऋषभ तिवारी जी, ठीक है, तो उन्होंने मुझे कमेंट करके पूछा था कि मैक्सिमम स्कोरर कितना है, कितना मैक्सिमम जो है स्कोर किए हैं कैंडिडेट्स ने, जितने भी यहाँ पर अटेम्प्ट किए हैं। यहाँ पर देख सकते हैं टोटल 59 स्टूडेंट्स कैंडिडेट्स जो है अटेम्प्ट किए हैं, ओके। तो उसका ही स्कोर आप लोगों को अभी दिखाएंगे। तो यहाँ पर वन स्क्रीन देख सकते हैं स्कोर। तो दोस्तों वन स्क्रीन देखिए, 77% स्कोर ही जो है हमें सबसे ज़्यादा मैक्सिमम स्कोर देखने को मिला है मॉक टेस्ट में, जो सेट नंबर 5 दिया था दोस्तों, सेट 5, तो उसका लिंक अभी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अगर आपने अटेम्प्ट नहीं किए हैं तो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस दिया था वो बहुत ही important, very very important question दिया था दोस्तों। यहाँ से आपको लगभग 10 से 20% जो है कॉमन मिल जाएगा, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपने अटेम्प्ट किए हैं तो आपको पता है कितना क्वालिटी अच्छा है क्वेश्चंस का। तो दूसरे कैंडिडेट, कैंडिडेट्स का भी देखिए स्कोर कितना है, 50% किसी का, then किसी का 56%, then यहाँ पर 59%। तो इस तरीके से 63 भी है, 65 पे भी है। तो यहाँ पर इस तरीके से मार्क्स बना है। तो अगर आपका ज़्यादा है 77 से, और जितना भी है कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कितना हुआ। और इस वीडियो देख के जो भी कैंडिडेट्स अटेम्प्ट करेगा उसका भी जो है आप भी अपना जो है स्कोर कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं, ठीक है। तो दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को, बहुत लेट हो रहा है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
दोस्तों फर्स्ट जो थ्योरी है अर्बन एंड settlement Geography से, वो दोस्तों यहाँ पर लिया गया है central palace theory that is given by the Walter Christaller 1933। Very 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 very, जितना भी वेरी लगा दो, ज़्यादा मैक्सिमम जितना भी लगा सकता हूँ उतना ही कम है दोस्तों। ये जो आपका मॉडल है UGC NET के लिए इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट मैं बता नहीं सकता, बहुत ज़्यादा। यहाँ से आपको हर साल हर एग्जाम में, ठीक है, एक सौ दो, दो क्वेश्चन जो है आपको देखने को मिलता है, हंड्रेड परसेंट श्योर यहाँ से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। क्वेश्चन देखिए सेंट्रल पैलेस थ्योरी से रेंज ऑफ the good पूछ लेता है, थ्रेशोल्ड क्या है वो पूछ लेता है, बहुत सारा क्वेश्चन यहाँ पर पूछता है कि के थ्री वैल्यू कौन सा है, के फोर क्या है, के सेवन कौन सा है, तो आपको सब कुछ यहाँ पर बताएंगे। तो दोस्तों बने रहें एंड तक। तो देखिए ये जो थ्योरी है central palace theory given by the Christaller 1933, ये याद पूरा रखिए, ठीक है, ईयर याद रखिए, किसने दिए हैं याद रखिए, ठीक है। तो ये जो थ्योरी है इन्होंने प्रपोज किया था, उन्हीं का एक बुक है, देखिए central palaces in southern Germany, ठीक है, इस बुक में इस थ्योरी को प्रपोज किया था क्रिस्टलर जी ने, ओके। ये बुक का भी याद रखिए, central palaces in southern Germany. और इनका जितने भी सर्वे किया था इस थ्योरी के लिए वो साउदर्न जर्मनी जितने भी कंट्रीज है, ठीक है, स्टेट्स है साउदर्न जर्मनी में, तो उसके ऊपर ही इन्होंने किया था, ओके। Then दोस्तों यहाँ पर सेकंड पॉइंट देखिए, central palace theory CPT is an attempt to explain the special arrangement, size, number and number of human settlement. देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या एक्सप्लेन करने की कोशिश किया गया है, ह्यूमन सेटलमेंट की स्पेशल अरेंजमेंट, अरेंजमेंट कैसा है, साइज, साइज कैसा है और नंबर ऑफ सेटलमेंट्स कितना है, ठीक है, नंबर संख्या, ओके। तो इस थ्योरी में यही एक्सप्लेन करने की कोशिश किया गया है। Then Christaller based his theory on two economic concept, ये दो इकोनॉमिक कंसेप्ट के ऊपर जो है ये थ्योरी बेस्ड किया गया है। देखिए कौन सा कौन, कौन सा कौन सा जो है आपका बेसिस है, देखिए threshold, limit and range of the good, दो concept, threshold and range of the good, very very important, दो ही टर्म आपको याद रखना है दोस्तों। ये जो थ्योरी है ये settlement Geography से हम लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन ये थ्योरी
सिमिलरली इंपॉर्टेंट है इकोनॉमिक Geography या कह सकते हैं इंडस्ट्रियल Geography के लिए। तो अगर आपने इंडस्ट्रियल और मार्केटिंग और कोई भी Geography पढ़े हैं डिफरेंट पेपर, तो उसमें भी आपको क्रिस्टलर की सेंट्रल पैलेस थ्योरी पढ़ने के लिए मिला है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि थ्रेशोल्ड लिमिट क्या है और रेंज ऑफ द गुड क्या है। तो मैं यहाँ पर आपको ये कंसेप्ट समझाने के लिए एक एग्जाम्पल दूंगा, ठीक है। एग्जाम्पल मैं पानी पूरी का दे रहा हूँ, ठीक है। आप किसी भी, ये जो पानी पूरी वाला जो मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल दूंगा यहाँ पर पानी पूरी वाला, ठीक है, ये आप किसी भी इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स या शॉपिंग सेंटर व किसी भी, ठीक है, सेंटर को यहाँ पर रख सकते हैं service as a service centre, ठीक है। तो मैं यहाँ पर देखिए, तो फर्स्ट जो कंसेप्ट है दोस्तों वो है थ्रेशोल्ड लिमिट। तो थ्रेशोल्ड लिमिट समझ समझते हैं with the example, through the example of the pani puri, okay. Pani puri में यहाँ पर ये देखिए, ये आपका सपोज ये पानी पूरी की दुकान है यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ। सपोज कीजिए ये पानी पूरी की दुकान है, पी लिख दिया, ठीक है। तो सपोज कीजिए कि आपके घर पे, ठीक है, आसपास में ही, ठीक है, एक किलोमीटर दो किलोमीटर जितना भी किलोमीटर है आसपास में एक बहुत ही अच्छा, ठीक है, गुड सर्विस देता है, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी प्रोडक्ट बनाता है, वो पानीपुरी बहुत ही अच्छा बनाता है, ठीक है, फिर बहुत ज़्यादा फेमस है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो पानीपुरी वाला है, ठीक है, ये जो ठेला है, इसको दिन में, ठीक है, कम से कम पचास जो है कस्टमर चाहिए, ठीक है, वो सर्विस चलाने के लिए, यानी दुकान चलाने के लिए दोस्तों इसको चाहिए पचास कस्टमर। अगर पचास कस्टमर नहीं आते हैं तो दिन का इसका रोजी रोटी नहीं होगा, इनकम नहीं होगा, वो सर्विस नहीं दे पाएगा, उसका दुकान जो है पूरा बंद हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ, थ्रेशोल्ड क्या है, थ्रेशोल्ड में आपको समझाने के लिए बता रहा हूं, मिनिमम जो पॉपुलेशन चाहिए, नंबर ऑफ पॉपुलेशन चाहिए, नंबर ऑफ पीपल चाहिए, वो सर्विस सर्वाइव करने के लिए, ये ठेला को सर्वाइव करने के लिए जितना पॉपुलेशन कस्टमर चाहिए उसे कहते हैं थ्रेशोल्ड लिमिट, ठीक है। तो 50 कस्टमर सपोज कीजिए उसका थ्रेशोल्ड लिमिट है, यानी मिनिमम नंबर ऑफ पीपल चाहिए उसको, अगर नहीं आए तो कोलैप्स हो जाएगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों ये क्या कहते हैं, पानीपुरी वाला जो है बहुत ही अच्छा पानीपुरी बनाता है, इसके लिए यहाँ पर 50 नहीं उससे भी ज़्यादा 500 के करीब जो है आपका पीपल नंबर ऑफ कस्टमर जो है इनके पास आता है दूर दूर से, ठीक है। तो अब देखते हैं रेंज ऑफ द गुड, ये तो हो गया, यहाँ पर पी ड्रॉ कर रहे हैं, तो ये सर्वाइव, ये सब चीज़ पा, पानीपुरी वाला है और इनको सर्वाइव करने के लिए यानी मिनिमम जो पॉपुलेशन चाहिए सब चीज़ें पचास जो है इस एरियाज में मिल रहा है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर दिया गया है मिडिल पे सपोज कीजिए इसका जो ये जो पोर्शन है मिडिल वाला, ठीक है, उसमें आपका कोई ठेला है, कोई भी सर्विस सेंटर है, ठीक है। और रेंज ऑफ देखिए थ्रेशोल्ड इतना हो गया, ठीक है, इतना जो है जो कलरफुल है ना ये हो गया थ्रेशोल्ड। अब देखते हैं रेंज ऑफ द गुड क्या है, तो यहाँ पर ये हो गया threshold. Range of the good क्या है, अगर आप ये जो पानीपुरी वाला है अगर अच्छा बनाता है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, बहुत दूर दूर से जो है दस किलोमीटर पाँच किलोमीटर दूर से यहाँ पर पानीपुरी खाने के लिए जाता है, ठीक है। तो ये हो गया range of the range of the good. Range of the good क्या है, देखिए maximum distance, maximum distance people are willing to travel, ठीक है। मैक्सिमम डिस्टेंस क्रॉस करने के लिए भी, ट्रैवल करने के लिए भी राजी है, ताकि उसे एक अच्छा जो है गुड सर्विसेज मिले। तो ये हो गया range of the good, okay. तो यहाँ पर देखिए ये तो मैंने पानी पूरी के लिए एग्जाम्पल दिया, लेकिन पानी पूरी नहीं सिर्फ नहीं होगा, यहाँ पर किसी भी इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स ले लीजिए, आपका सर्विस सेंटर ले लीजिए, बिग बाजार ले लीजिए, कोई भी एग्जाम्पल ले लीजिए, ठीक है, उससे सर्वाइव करने के लिए देखिए threshold, range of the good दोनों ही इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों रेंज ऑफ द गुड क्या है, range is the maximum distance people are willing to travel to use your services. तो दोस्तों ये जो एग्जांपल मैं पानी पूरी वाला दिया ना, ये चाय के लिए भी फेमस है, ठीक है। अगर आपका जो है कोई भी दुकान है, चाय जो है बहुत ही अच्छा बनाता है टी, तो उनके चाय पीने के लिए बहुत दूर दूर से लोग आता है, ठीक है, आपको सबको पता है। तो आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं, ओके। तो रेंज हो गया maximum distance people are willing to travel to use services, use a service, okay. Threshold क्या है, is the minimum number of people required to support the services. Minimum number of people, सब कीजिए उसके 500 लोग मिनिमम चाहिए या 50 लोग चाहिए, अगर नहीं आए तो उसका बिजनेस नहीं चलेगा, ठीक है। तो वो हो गया आपका थ्रेशोल्ड। और मैक्सिमम डिस्टेंस बाहर करके बहुत दूर दूर से जितना भी लोग आ रहे हैं सर्विस लेने के लिए, वो हो गया रेंज ऑफ द गुड। तो जितना क्वालिटी प्रोडक्ट देगा उतना ही ज्यादा जो है रेंज ऑफ द गुड होगा। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। आप देखते हैं the Christaller central palace theory has three principles. यहाँ पर प्रिंसिपल्स देखेंगे तो फर्स्ट जो प्रिंसिपल्स है वो है मार्केटिंग प्रिंसिपल्स, जिसे के थ्री भी बोला जाता है। Then transportation principle that is K four, Then administrative principle that is K seven. तो आप ए टी एम से भी याद रख सकते हैं, यहाँ पर ये एम है, यहाँ पर आपका हो गया टी और नीचे ए। अगर आपको सीधा लिखना है तो यहाँ पर ए टी एम इस तरीके से लिख ले, ए टी एम। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सेवन then four then three. तो ये से एडमिनिस्ट्रेटिव, टी से ट्रांसपोर्टेशन, एम पे मार्केटिंग। ओके, ए टी एम याद रख सकते हैं। तो ए टी एम का कोड भी याद रखिएगा सेवन फोर थ्री। ओके, तो I hope कि ये जो है सेंट्रल पैलेस थ्योरी आपको अच्छा लगा होगा। तो इसके लिए प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। अभी जो है नेक्स्ट कंसेप्ट देखेंगे, नेक्स्ट मॉडल देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या है, इकोनॉमिक लोकेशन थ्योरी और theory of market by August Lois 1954। 1954 में यह थ्योरी इन्होंने दिया था, इकोनॉमिक लोकेशन थ्योरी। ओके, तो अभी एलाबोरेट करके देखते हैं क्या क्या है इससे। तो ऑगस्ट लॉस दोस्तों एक बुक पब्लिश किया था, टाइटल देखिए इकोनॉमिक्स ऑफ लोकेशन। तो इस बुक में इन्होंने एक जनरल थ्योरी एस्टेब्लिश किया था ऑफ लोकेशन, ठीक है, लोकेशन के लिए, मार्केट लोकेशन के लिए। ओके दोस्तों, इनका जो थ्योरी था ये नाम से भी जाना जाता है ज़्यादा, profit maximisation theory. Profit maximisation theory by August Lois दिया था 1954 में। और दोस्तों इन, इनका जो सबसे ज़्यादा फोकस था वो है demand, emphasis on demand, demand के ऊपर ज़्यादा फोकस किया था इस थ्योरी में, ठीक है। तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं है, बस डायग्राम जो है आपको याद रखना है। दोस्तों ये मॉडल को आपको याद रखना है, ये डायग्राम को आपको कॉपी में लिख लेना चाहिए। यहाँ पर जो P है वो है मार्केट, और दोस्तों इसको लिख सकते हैं सिटी सेंटर, ठीक है, सिटी सेंटर भी लिख सकते हैं। और यहाँ पर ये जो F है, यहाँ ये दोस्तों डिस्टेंस है, ठीक है, डिस्टेंस। और ये जो Q है दोस्तों ये हो गया डिमांड, ठीक है, इसे डिमांड कोन भी बोला जाता है, ठीक है, ये ये जो डायग्राम है इसे डिमांड कोन भी बोला जाता है। ओके, तो मैं यहाँ पर आपको समझाता हूँ। देखिए ये देखिए यहाँ पर सिटी सेंटर पे बीच में यहाँ पर आपका कोई भी मार्केट है, तो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो डिमांड है दोस्तों यहाँ पर ही है। तो डिमांड कोन की जो ये लाइन है देख सकते हैं सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है, यहाँ पर देखिए कितना ऊंचा है, ठीक है। जैसे ही डिस्टेंस ज़्यादा होगा दोस्तों, धीरे धीरे देखिए यहाँ पर एफ की तरफ आ रहे हैं ना इधर, तो डी डी है यानी डिस्टेंस है, तो इधर जितना भी जाएंगे उतना ही दोस्तों डिमांड कम होता जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सिटी सेंटर, सपोज ये सेंटर है, ये मार्केट है, तो मार्केट के बीच में यहाँ पर सबसे ज़्यादा आपका डिमांड है, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ पर डिस्टेंस ज़्यादा होगा तो धीरे धीरे ये जो आपका एंगल है यहाँ पर कम होता जाएगा। ये देखिए, तो यहाँ पर देखिए सबसे ज़्यादा डिस्टेंस है, यहाँ पर अगर आपने लाइन ड्रॉ करते हैं तो देखिए देखिए कितना छोटा है, यानी यहाँ पर डिमांड कम है। और डिस्टेंस जाएंगे तो यहाँ पर और भी कम होगा, यहाँ पर और जाएंगे डिस्टेंस में तो यहाँ पर और भी जो है डिमांड कम होगा, यानी कम पॉपुलेशन यहाँ पर आएगा, ठीक है, सर्विसेज के लिए।
तो यह है फंडा, आपको याद रखना है, ठीक है। ये डायग्राम जो है आपको कॉपी में ड्रॉ कर लेना चाहिए और पूरे जो है यहाँ पर लिख लेना चाहिए, चाहिए, ठीक है। यहाँ पर लिख लीजिए आप मार्केट सेंटर और ये आपका डिस्टेंस है, यहाँ पर ये डिमांड है, ठीक है, याद रखिए दोस्तों। अभी देखते हैं Theories ऑफ अर्बन मॉर्फोलॉजी। यहाँ पर दो बार अर्बन हो चुका है, तो यहाँ पर अर्बन मॉर्फोलॉजी जितने भी आपका इंपॉर्टेंट Theories है वो देखेंगे। तो दोस्तों देखते हैं, फर्स्ट जो थ्योरी है वो है concentric, concentric zone model given by E W Burgess 1924। दोस्तों कंसेंट्रिक जोन मॉडल, अ, जो दिया था वो है बर्गेस, ई डब्ल्यू बर्गेस ने प्रपोज किया था 1924 में। ओके, इनका जो थ्योरी है बहुत सारा नाम है दोस्तों, डिफरेंट नेम है इस थ्योरी का। तो नेम देख लीजिए, ecological theory of structure, city structure, the bull's eye model, the concentric ring model, concentric circles model. तो डिफरेंट नाम है लेकिन एक ही थ्योरी है, that is concentric zone model. Popularly यही नाम से जाना जाता है ई डब्ल्यू बर्गेस, बर्गेस की जो ये मॉडल है। तो दोस्तों ये जो मॉडल है बेस्ड किया गया है कौन सी सिटी के ऊपर, वो है शिकागो सिटी अमेरिका। और इन्होंने 5 जोन दिया था, 5 जोन्स इन्होंने दिया था। 5 जोन्स देख लेते हैं। बेसिकली इंपॉर्टेंट जो चीज़ है यहाँ पर थ्योरी का नेम और आपका प्रोपाउंडर कौन है, ईयर कौन सा है और यहाँ पर पर्टिकुलर जोन कितना दिया था ये देखिए, ठीक है। यहाँ पर सर्कुलर जोन दिया था इन्होंने। तो फर्स्ट जो जोन है वो है सीबीडी यानी सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट। Then इसके बाद आता है zone in transition, then third zone है zone of independent workman's home, zone 4 में देखिए zone of better residence, last में है कम्यूटर जोन। दोस्तों आपको पांचों जोन है जो है आपको सीक्वेंशियली अरेंजमेंट करके रखना है, ठीक है, याद रखना है, ठीक है। बेसिकली एग्जाम में इस तरीके से क्वेश्चन आता है कि अरेंज करने दे दिया आपको, सीक्वेंशियली अरेंज कीजिए, क्रोनोलॉजिकली अरेंज कीजिए, इस तरीके से बहुत सारा क्वेश्चन आता है, ये आपको भी पता है, ठीक है। यहाँ पर डायग्राम भी देख लीजिएगा, यहाँ पर आपका जो फर्स्ट जो मिडिल में जो आपका सेंटर है वो है सीबीडी, then इसके बाद जो सर्कल है वो है हो गया आपका जोन ऑफ ट्रांजिशन, थर्ड हो गया independent workman's home, zone of best better resident 4 पे है ये वाला, then last में ग्रीन जोन जो है कम्यूटर जोन की। ओके, नेक्स्ट जो मॉडल है वो है वेज और sectoral model by Homer White and mister, uh, M R Davis 1939 में दिया था। तो ये थ्योरी पोस्टुलेट किया था 1939 में, बेस्ड हुआ था देखिए स्टडी ऑफ 64 अमेरिकन सिटीज। और इसका भी दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कॉन्सेंट्रिक सर्कल तो नहीं दिए हैं, लेकिन यहाँ पर 5 सेक्टर के बारे में इन्होंने बताया है।
5 सेक्टर। तो कौन सा कौन सा है? फर्स्ट जो है CBD that is central business district, second में है wholesale and light manufacturing, third में है low class residential, fourth middle class and fifth that is high class residential. तो बेसिकली आपको याद रखना है डायग्राम। तो डायग्राम में तो यहाँ से तो क्वेश्चंस नहीं आता है UGC NET के एग्जाम में, लेकिन क्या पता इस मॉडल से भी पूछ ले, ठीक है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है आपका कॉन्सेंट्रिक जोन मॉडल है और लास्ट में जो मॉडल है वहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है that is multiple nuclei model, ठीक है, वो भी पढ़ेंगे। तो यहाँ पर सेक्टर्स देख लेते हैं। फर्स्ट जो सेक्टर है that is CBD, यहाँ पर देख सकते हैं ये जो फर्स्ट है यहाँ पर फर्स्ट है, ये हो गया सीबीडी। Then second में देखिए wholesaling and light manufacturing that is यहाँ पर देख सकते हैं 2 नंबर, ठीक है। तो ये क्या है, wholesaling and light manufacturing industries. और थर्ड में देखिए लो क्लास रेसिडेंशियल, तो सीबीडी के पास जो है स्लम्स एरिया है तो यहाँ पर लो क्लास रेसिडेंशियल देखने को मिलता है। और फोर्थ में देखिए मीडियम क्लास रेसिडेंशियल, फोर्थ यहाँ पर है, देखिए यहाँ पर फोर्थ है, यहाँ पर फोर्थ है, तो ये सब क्या है, मीडियम क्लास रेसिडेंशियल। और फिफ्थ में हाई क्लास रेसिडेंशियल, तो देखिए फिफ्थ यहाँ पर है, देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपका आ, हाई क्लास रेसिडेंशियल हो है। और ये जो लाइन है दोस्तों देख सकते हैं ये आपका ट्रांसपोर्टेशन लाइन है, यहाँ पर लिखा भी गया है major transportation transport route, okay. तो ये हो, ये हो गया सेक्टरल थ्योरी ऑफ होमर हाइट। अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट जो थ्योरी है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है UGC NET के एग्जाम के लिए, किसी भी एग्जाम के लिए मल्टीपल न्यूक्लियर मॉडल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। By C D Harris and E L Ullman 1945 में दिया था, ठीक है, आपको ईयर भी याद रखना है। और देखिए किस सिटी के ऊपर बेस किया गया है, ये शिकागो सिटी है। 9 डिस्ट्रिक्ट सेंटर्स ऑफ न्यूक्लियाई दिया था इन्होंने, 9 डिफरेंट डिफरेंट जो है डिस्ट्रिक्ट न्यूक्लियाई दिया है। देखिए फर्स्ट तो देखते हैं क्या है, वो है CBD that is central business district. Then second में है wholesale and light manufacturing, three में देखिए low class residential, fourth middle class residential zone, then fifth में है high class residential, six heavy manufacturing, seventh outlying business district, eight residential suburb and last में है नाइन्थ नंबर पे इंडस्ट्रियल सबर्ब, सॉरी सब अर्ब। दोस्तों आपको नौ डिस्ट्रिक्ट सेंटर ऑफ न्यूक्लियाई को याद रखना है, पूरा डिटो आपको सेम टू सेम याद रखना होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। डायग्राम पे ऐसे डायग्राम दे देगा, बस जो है यहाँ पर सब कुछ तो दिया गया है सात नंबर नौ नंबर तक, तो आपको क्या करेगा यहाँ पर जितने भी नंबर है वो इरेज कर देगा। बस यहाँ पर दो तीन सेंटेंस दे दिया, सपोज कीजिए ये वाला दिया एक, यहाँ पर फिफ्थ वाला दे दिया, सिक्स वाला दे दिया, थर्ड वाला दे दिया, तो आपको सब नौ ही दे दिया। सपोज कीजिए डिफरेंट डिफरेंट न्यूक्लियर मॉडल की जो ये जो डिस्ट्रिक्ट सेंटर्स हैं यहाँ पर सब ये चार ही दिया है, लेकिन डिफरेंट आपको होगा ऑप्शन में, तो आपको अरेंज करना पड़ता है बेसिकली एग्जाम में, ठीक है। तो आपको याद रखना होगा कौन सा सेंटर में कौन सा मॉडल नंबर पे कौन सा आपका डिस्ट्रिक्ट न्यूक्लियाई है, ठीक है, आपको याद रखना है। तो फर्स्ट में देखिए सीबीडी, सीबीडी यहाँ पर है एक नंबर, ठीक है, यहाँ पर एक नंबर है, यहाँ पर है सीबीडी। सेकेंड नंबर पे देखिए होलसेल एंड लाइट मैन्युफैक्चरिंग कहाँ पर है, यहाँ पर देख सकते हैं सीबीडी के पास। Then low class residential, low class residential यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, ठीक है, आपको याद रखना है। हाई क्लास रेसिडेंशियल यहाँ पर है, यहाँ पर है। Then आपका क्या होगा फिफ्थ नंबर पे, सॉरी ये तो मिडिल क्लास है फोर्थ नंबर पे, फिफ्थ नंबर पे यहाँ पर हाई क्लास रेसिडेंशियल है, और सिक्स नंबर पे हेवी मैन्युफैक्चरिंग that is here, यहाँ पर देख सकते हैं। और सेवेंथ नंबर पे आउटलाइंग बिजनेस डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर फिफ्थ नंबर के पास, सिक्स सॉरी एट में देखिए रेसिडेंशियल सबर्ब यहाँ पर है, और इंडस्ट्रियल सबर्ब नाइन नंबर पे यहाँ पर है। तो आपको डायग्राम पूरा याद रखना होगा दोस्तों, ठीक है, कॉपी में लिख लीजिए आप। अब देखते हैं यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट और कंसेप्ट है, that is primate city given by Mark Jefferson 1939 में दिया था, और fifth rank size rule, rank size rule दिए हैं जेकी जिफ ने 1949 में, ठीक है, आपको रखना है याद, यहाँ से क्वेश्चंस आता है। अब दोस्तों देखते हैं theories of origin of towns. तो टाउन्स का जितने भी Theories है ओरिजिन के लिए, तो वो देखते हैं अभी। तो फर्स्ट जो थ्योरी है दोस्तों वो है concept of urban revolution given by Gordon Childe 1930 में दिया था। आप याद रखिए कि अर्बन रेवोल्यूशन है, ठीक है, इनका थ्योरी का नाम ओरिजिन ऑफ टाउन्स के लिए। तो इनका इन थ्योरी में इन्होंने डिस्क्राइब किया था कि बेसिकली जो सिटीज है, जो टाउन्स है, वो कैसे ट्रांजिशन हुआ था from the agriculture villages to urban societies, कैसे ट्रांजिशन हुआ था इस थ्योरी में बेसिकली यही बताया गया है। और इनका एक बुक है दोस्तों, बुक का नाम देखिए man makes himself 1936, man makes himself by Gordon Childe, याद रखिए मैन मेक्स हिमसेल्फ 96 में, 1936 में दिया था, ठीक है। तो इस थ्योरी में क्या बताया है कि जैसे एग्रीकल्चर सोसाइटी से अर्बन जो है सोसाइटी ट्रांजिशन हुआ, ये बेसिकली यहाँ पर यही डिस्क्राइब किए हैं। तो आप एक बार अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप टेक्स्ट बुक से पढ़ सकते हैं।
तो दोस्तों सेकेंड जो मॉडल है, जो कंसेप्ट है, वो है हेनरी प्रेनिस की थ्योरी 1895 में दिया था। तो दोस्तों इनका जो थ्योरी का नाम कुछ खास नहीं मिला है, ठीक है। हेनरी प्रेनिस थ्योरी के भी इस नाम से ही आपको याद रखना है कि ये जो आपका स्कॉलर है वो ओरिजिन ऑफ टाउन्स के साथ एसोसिएट है। आपको इस तरीके से याद रखना है कि ये Urban Geography स्कॉलर है। तो यहाँ पर देखिए इन्होंने फॉर्मेशन ऑफ यूरोपियन टाउन्स के बारे में बताया था और इनका एक बुक देखिए city origins and cities and European civilization, ये एक बुक है। तो इस बुक में इन्होंने सिटी कैसा ओरिजिन हुआ था, कैसा रेवोल्यूशन हुआ, तो इस बुक में जो है एलाबोरेट करके रखे हैं इन्होंने, ठीक है। तो हेनरी प्रेनिस थ्योरी 1895 ये याद रखिए। और इनका एक बुक सिटी ओरिजिन्स, दो बुक है यहाँ पर basically, city origins and cities and European civilization. Okay, next दोस्तों थर्ड जो मॉडल है वो है लॉयस लुइस ममफोर्ड की theory of urban implosion. Theory of urban implosion किसने दिए हैं? लुइस ममफोर्ड ने दिए हैं। और इनका बहुत सारा वर्क है, देखिए डिफरेंट बुक है। देखिए दोस्तों फर्स्ट जो यहाँ पर दिया गया है वो है techniques and civilization 1934, then culture of cities, culture of cities 1938, then third the condition of man 1944, the conduct of life 1951, then last very very important that is the city in history 1961। तो ये दोस्तों बुक लिखने के लिए इनको मिला है नेशनल बुक अवार्ड, ठीक है। इनको इस बुक के लिए नेशनल बुक अवार्ड भी मिला है। तो आपको याद रखना है डिफरेंट बुक्स का नाम, और आपको ये भी याद रखना है कि नाम क्या है थ्योरी का, इनका थ्योरी किस नाम से जाना जाता है। तो लुइस ममफोर्ड का जो थ्योरी है वो है अर्बन इम्प्लोजन, और आपका गॉर्डन चाइल्ड की जो थ्योरी है वो है अर्बन रेवोल्यूशन, ठीक है। आपको इस तरीके से नाम से याद रखना है, ठीक है। बेसिकली इतना ही Theories Models था Urban Geography से, ठीक है। I hope कि आपको ये जो है लेक्चर पसंद आया है, तो अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और जाते जाते आपको मैं अपडेट कर देता हूँ कि डिफरेंट जितने भी Models मॉक टेस्ट था तो दोस्तों मॉक टेस्ट और पेपर वाइज मॉक टेस्ट और PDF का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा एक लिस्ट मिल जाएगा। आप लोग एक बार ज़रूर विजिट कीजिए और इस लेक्चर का जो है आपको PDF फाइल का भी लिंक मिल जाएगा, तो आप लोग ज़रूर विजिट कीजिए description box. Description box is very very important in this YouTube channel. तो यहाँ पर आपको PDF वगैरह, लिंक वगैरह बहुत कुछ मिलेगा, आप लोग आप लोग एक बार देखिए, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video, thanks a lot.